नमस्कार दोस्तों, जब भी दुनिया के सबसे बड़े जहाज़ की बात आती है तो हमारे मन में Titanic शिप का नाम जरूर आता है, जो कि सत्रह मंजिल बिल्डिंग से भी ऊंचा था। लेकिन सवाल यह है कि आखिर इतना बड़ा जहाज़ अपनी पहली यात्रा में ही पानी में कैसे डूब गया? क्या यह नेचुरल घटना थी या फिर इसके पीछे कोई और कारण था? आखिर क्या हुआ था उस दिन जब Titanic डूबा था? आपके इन सभी सवालों का जवाब आपको आज के इस वीडियो में मिलने वाले हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलेगी एकदम ऑथेंटिक जानकारी, वो भी एकदम आसान भाषा में। तो दबा दीजिए इस लाल बटन को।
Was a new breed of luxury liner.
Titanic left port in Southampton, England.
Among her passengers were many of the wealthy and influential. The band played the gayest tunes and American ragtime dancers. The time was 11:40.
The iceberg grazed the right side of the ship.
And all of a sudden she lifted up quickly. Everything that was movable was going through her.
I didn't think it was serious because I didn't think it was possible a big ship like that could sink.
Titanic अपने समय का सबसे बड़ा समुद्री जहाज था और यह उस समय इंसानों द्वारा बनाई गई सबसे बड़ी चीज़ भी था। Titanic जहाज को 31 मार्च 1909 को 3000 लोगों ने एक साथ मिलकर बनाना शुरू किया और फिर 26 महीनों में यानी कि 31 मई साल 1911 में बनाकर तैयार कर दिया। हालांकि इसको बनाते समय 250 से ज़्यादा लोगों को चोटें आईं और दो लोग तो मारे भी गए थे। यह जहाज़ इतना बड़ा था कि इसके आज के समय के तीन फुटबॉल स्टेडियम आसानी से आ जाते हैं और जिस दिन यह बनकर तैयार हुआ था यानी कि 31 मई 1911 को इसे देखने के लिए एक लाख से भी ज़्यादा लोग आए थे। इसके बाद इसके डेकोरेशन और चिमनियाँ बनाने का काम अप्रैल 1912 तक चलता रहा और इसी महीने इसे अपनी पहली यात्रा के लिए भी जाना था, जो कि इसकी आखिरी यात्रा भी थी। Titanic की ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड 43 किलोमीटर प्रति घंटे की थी। इसमें लगे हॉर्न की आवाज़ इतनी तेज़ थी कि इसे 16 किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता था। Titanic 10 अप्रैल 1912 को इंग्लैंड के साउथहैम्पटन से न्यूयॉर्क की ओर रवाना हुआ। चार दिन सब कुछ ठीक चलता रहा, लेकिन 14 अप्रैल 1912 की रात को ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर यह एक आइसबर्ग से टकरा गया और इसके निचले हिस्से में पानी भरना शुरू हो गया। जहाज के आइसबर्ग से टकराते ही जहाज पर खौफ का माहौल पैदा हो गया, लेकिन संकट के समय कुछ समझदार लोग आगे आए और उन्हें दिलासा देते हुए कहा कि डरने की जरूरत नहीं है, हमें हिम्मत से काम लेना होगा। फिर जहाज पर मौजूद लाइफ बोट से बच्चों और औरतों को सुरक्षित उतारा जाने लगा। आइसबर्ग से टकराने के बाद दो घंटे चालीस मिनट बाद यह जहाज पूरी तरह से समुद्र में डूब गया। एक अनुमान के अनुसार जहाज पर 3,545 लोग सवार थे, जिसमें से दो हज़ार छह सौ पचासी यात्री थे और 860 क्रू मेंबर। और दुख की बात तो यह है कि इनमें से 1533 लोग अपनी जान गंवा बैठे। Titanic जहाज पर सिर्फ 20 लाइफ बोट ही थी, जो कि केवल 2% लोगों को बचाने के लिए काफ़ी थी। लेकिन शायद अगर जहाज पर ज़्यादा लाइफ बोट होती तो इतने लोगों की जान नहीं जाती।
इस दुर्घटना में मरे सिर्फ 306 लोगों की ही लाशें मिल पाई थीं, बाकी लोगों की लाशों का पता ही नहीं चला कि वो कहाँ गईं। Titanic जिस पानी में डूबा था उस पानी का टेम्परेचर 2 डिग्री सेल्सियस था। इस बर्फ जमा देने वाले पानी में कोई भी इंसान 15 मिनट से ज़्यादा जिंदा नहीं रह सकता था। ऐसा माना जाता है कि जहाज के धीरे धीरे डूबने की खबर मिलने के बावजूद भी इसके म्यूजिशियन इसके डूबने के वक्त तक गाना बजाते रहे, ताकि कुछ समय बाद मरने जा रहे लोग अपने आखिरी समय को खुशी से बिता सकें। जहाज से टकराने वाला आइसबर्ग लगभग 100 फीट ऊंचा था और यह ग्रीनलैंड के ग्लेशियर से आया था। एक अनुमान के अनुसार Titanic से टकराने वाला आइसबर्ग 10,000 साल पहले ग्रीनलैंड से अलग हुआ था और टक्कर के दो हफ्ते बाद ही यह नष्ट हो गया, क्योंकि टक्कर से आइसबर्ग को भी काफ़ी नुकसान हुआ था। Titanic को हर दिन 600 टन कोयले की जरूरत होती थी। इसके 860 क्रू मेंबर्स की टीम में 170 लोगों का काम सिर्फ कोयले को भट्टी में डालना था। इस जहाज की चिमनियों से रोजाना 100 टन धुआं निकलता था। Titanic में चार बड़ी बड़ी चिमनियां थीं, जिनमें से तीन सिर्फ धुआं निकलता और चौथी चिमनी नकली थी। वो केवल जहाज का बैलेंस बनाए रखने के लिए बनाई गई थी। Titanic दुर्घटना नॉर्थ अटलांटिक सागर में हुई थी और इस जहाज का मलबा ढूंढने में लगभग 75 साल लग गए थे। काफ़ी कोशिशों के बाद 1 सितंबर उन्नीस को Titanic का मलबा ढूंढ लिया गया। आपको जानकर हैरानी होगी कि समुद्र में Titanic जहाज दो टुकड़ों में टूटा हुआ पाया गया था और इन दोनों टुकड़ों की आपस में दूरी 600 मीटर थी। साइंटिस्ट इस बात पर आज तक सहमत नहीं है कि आखिर Titanic दो टुकड़ों में क्यों बट गया, क्योंकि उसमें छेद तो एक तरफ ही हुआ था, लेकिन ऐसा माना जाता है कि शायद समुद्र के सरफेस पर एक तरफ प्रेशर बढ़ने से यह टूट गया। यूं तो Titanic पर कई फिल्में और डॉक्यूमेंट्री बन चुकी हैं, लेकिन साल उन्नीस सौ सत्तानवे में बनी Titanic फिल्म सबसे बड़ी ज़्यादा चर्चा में रही। इस फिल्म को बनाने का खर्चा उस समय के हिसाब से Titanic जहाज को बनाने से भी 40 परसेंट ज़्यादा आया था। आपको जानकर हैरानी होगी कि Titanic पर सवार बहुत से लोग ऐसे भी थे जो इसमें यात्रा करना ही नहीं चाहते थे। दरअसल Titanic की मालिक कंपनी व्हाइट स्टार लाइन ने अपने दो समुद्री जहाज़ों की यात्रा को कोयले की कमी के कारण कैंसिल कर दिया था और उसके यात्रियों को Titanic में शिफ्ट कर दिया। इस वजह से उन लोगों ने भी अपनी जान गंवा दी जो कि Titanic में सफ़र करना ही नहीं चाहते थे। Titanic में फर्स्ट क्लास में सफ़र करने के लिए आज से करीब 100 साल पहले 4350 डॉलर यानी कि उस समय के हिसाब से दो लाख सत्तर हज़ार रुपये चुकाने पड़ते थे। वहीं सेकंड क्लास के लिए एक हज़ार सात सौ पचास डॉलर यानी कि करीब एक लाख रुपए देने पड़ते और थर्ड क्लास के लिए करीब तीस डॉलर यानी कि दो हज़ार रुपये की रकम चुकानी पड़ती थी। आज के समय के हिसाब से डॉलर की कीमत को देखा जाए तो एक यात्री को इसमें सफ़र करने के लिए कम से कम पचास लाख रुपए का खर्चा करना पड़ेगा। Titanic में यात्रियों और क्रू मेंबर के खाने पीने का खास इंतजाम था। जहाज पर खाने के लिए पचासी हज़ार पाउंड मीट, चालीस हज़ार अंडे, चालीस टन आलू, तीन हज़ार पाँच सौ पाउंड प्याज, छत्तीस हज़ार सेब के साथ कई तरह के खाने का सामान भी मौजूद था। जहाज के 860 क्रू मेंबर में सिर्फ 23 लेडीज़ थीं और बाकी सब जेंट्स थे। Titanic जहाज पर तेरह नए शादीशुदा जोड़े अपना हनीमून मनाने के लिए आए थे और इस जहाज में नौ कुत्ते भी सवार थे, लेकिन इस हादसे में इनमें से केवल दो कुत्ते ही जिंदा बच पाए। दोस्तों ये थी Titanic की रियल स्टोरी। उम्मीद है कि आपको ये Titanic की असली कहानी के बारे में जानकर अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा हो तो इसको शेयर जरूर करें और ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।